हेलो फ्रेंड्स, PHYSICS CLASSES में आपका स्वागत है।
नेक्स्ट हेडिंग है कीलकित कुंडली या weston धारामापी। यह भी एक चल कुंडली धारामापी ही होता है। यह निलंबित कुंडली धारामापी की अपेक्षा कुछ कम सुग्राही होता है, किंतु इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में सुविधाजनक होता है, क्योंकि निलंबित कुंडली को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं तो इसमें जो निलंबन पत्ती होती है बहुत बारीक होने के कारण यह टूट जाती है, जिसके कारण इसमें दोष उत्पन्न हो जाता है। अतः इस दोष को दूर करने के लिए weston धारामापी का निर्माण किया गया। रचना, इसमें तांबे के महीन पृथक्कृत तार की एल्युमिनियम के फ्रेम पर लिपटी हुई कुंडली एक स्थायी तथा शक्तिशाली नाल चुंबक के ध्रुव खंडों एन तथा एस के बीच दो चूलों पर झूलती है। कुंडली के सिरों पर चूलों के पास दो स्प्रिंग लगे होते हैं जो कुंडली के घूमने पर ऐंठन बल युग्म उत्पन्न करते हैं तथा कुंडली को दो संबंधक पेचों T1 व T2 से जोड़ते हैं। कुंडली का विक्षेप पढ़ने के लिए इसमें एक एल्युमिनियम का लंबा संकेतक लगा होता है जो एक वृत्ताकार पैमाने पर घूमता है। पैमाने पर बराबर दूरियों पर चिन्ह लगे होते हैं तथा शून्यांक बीच में होता है। शून्य के दाईं तरफ का मान धनात्मक पढ़ते हैं, जबकि शून्य के नीचे का मान ऋणात्मक में लिया जाता है तथा चुंबकीय क्षेत्र को त्रिज्य बनाने के लिए इसमें ध्रुवखंड अवतल आकार के कटे होते हैं तथा कुंडली के अंदर एक नर्म लोहे की क्रोड लगी होती है। इस धारामापी की सहायता से लगभग 10 के घात माइनस छः एम्पियर तक धारा मापी जा सकती है। इसका सिद्धांत एवं कार्यविधि चल कुंडली धारामापी के ही समान होता है। अब निलंबित कुंडली धारामापी तथा कीलकित कुंडली धारामापी में क्या अंतर होता है उसे जान लीजिए। निलंबित कुंडली धारामापी में कुंडली को फास्फोरस ब्रॉन्ज की पत्ती से लटकाया जाता है तथा इस कुंडली का विक्षेप लैंप तथा पैमाने की व्यवस्था द्वारा मापा जाता है, जबकि कीलकित कुंडली धारामापी में कुंडली दो चूलों के बीच झूलती है तथा कुंडली का विक्षेप संकेतक से वृत्ताकार पैमाने पर पढ़ा जाता है। निलंबित कुंडली धारामापी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में कठिनाई होती है, जबकि कीलकित कुंडली धारामापी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में सुविधाजनक होता है। निलंबित कुंडली धारामापी की सुग्राहिता अधिक होती है, जबकि कीलकित कुंडली धारामापी की सुग्राहिता कम होती है। तो ये उनके बीच अंतर है। अब इसे चित्र की सहायता से समझते हैं। इसमें बीच में जो आपका आयताकार कुंडली है वह एल्युमिनियम की होती है, जिस पर तांबे के कई पृथक्कृत तार लपटे होते हैं तथा इसके बीच में नर्म लोहे की क्रोड लगी होती है। यह कुंडली दो चूल ऊपर और नीचे दो चूल पर झूलती है तथा इन चूलों के सिरों के पास दो स्प्रिंग लगे होते हैं तथा इस कुंडली के साथ एक एल्युमिनियम का लंबा संकेतक लगा होता है जो वृत्ताकार पैमाने पर घूमता है तथा यह कुंडली दो अवतल आकार के ध्रुवखंड एन तथा एस के बीच स्थित होता है। जिस धारा का हमें मापन करना होता है उसे टर्मिनल या उसे संबंधक पेच T1 से प्रवाहित करते हैं, जो स्प्रिंग से होते हुए आयताकार कुंडली में प्रवेश करता है तथा टर्मिनल T2 से बाहर निकल जाता है। धारा की क्षमता के अनुसार इस कुंडली में ऐंठन उत्पन्न होता है, अर्थात यह कुंडली घूमती है तथा कुंडली के घूमने के अनुसार संकेतक सुई इस वृत्ताकार पैमाने पर घूमता है, जिससे टर्मिनल T1 से प्रवाहित होने वाली धारा की प्रबलता को आसानी से मापा जा सकता है।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर ले तथा लाइक, शेयर एवं कमेंट करना ना भूलें।